हेलो फ्रेंड्स, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल Munna kitchen में। आज हम आपके लेके आए होटल वाली पूरी बनाने की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो आइए होटल वाली पूरी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लगभग 250 ग्राम आटे को ले लेंगे कुछ इस प्रकार से। अब हम इसमें थोड़ा सा रवा ऐड कर देंगे कुछ इस प्रकार से। इसी के साथ अब हम इसमें दो चम्मच देसी घी को ऐड कर देंगे कुछ इस प्रकार से। देसी घी ऐड करने के बाद अब हम इसे कुछ इस प्रकार से हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आटे का डो तैयार कर लेंगे। आटे का डो इसके लिए हम थोड़ा सा सख्त ही रखेंगे। नॉर्मल आप जो रोटी और पराठे के लिए गूँथते हैं उससे हम थोड़ा सा सख्त आटा गूँधेंगे। अगर आप आटे के डो में थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आटे का डो तैयार करेंगे तो आपका आटे का डो एकदम अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा। इसके साथ ही साथ आपकी पूड़ियाँ भी एकदम मस्त मस्त फुली फुली बनेगी। लगभग 10 मिनट आटा को सानने के बाद आप देख सकते हैं हमारा पूड़ी का डो बनके एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम इसे गीले रुमाल से ढककर 20 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। 20 मिनट के बाद अब हम रुमाल को हटा देंगे और इसी के साथ आप देख सकते हैं हमारा आटा एकदम अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब हम डो को कुछ इस प्रकार लंबे लंबे शेप में कर लेंगे। अब हम चक्कू की सहायता से आटे की लोई तैयार कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। इसी प्रकार से हम सारे आटे की लोई तैयार कर लेंगे। पहले हम लंबे शेप में करेंगे, फिर हम इसकी छोटी छोटी लोई तैयार कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। तो आप देख सकते हैं हमारी सारी लोई एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। अब हम इसे एक बड़े से थाली या परात में ले लेंगे और इसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम थोड़ा सा ऑयल बेलन पे भी लगा लेंगे। अब हम एक लोई ले लेंगे और इसे कुछ इस प्रकार से हम बेल लेंगे। अच्छी तरह से बेलने के बाद अब हम इसे एक पेपर पे रख देंगे। इसी प्रकार से हम एक एक करके सारी लोई ले लेंगे और इसका पूड़ी हम अच्छी तरह से बेल लेंगे।
थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं हमारी सारी पूड़ी बेल के एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। अब हम गैस पे तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। थोड़ी देर बाद तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके पूरी को ऐड कर देंगे कुछ इस प्रकार से। पूड़ी ऐड करने के बाद अब हम छनोटे की सहायता से तेल को थोड़ा सा हम पूड़ी के ऊपर डालते जाएँगे ताकि पूड़ी हमारी अच्छी तरह से फूल जाए। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं हमारी पूड़ी अच्छी तरह से एक तरफ से लाल हो चुकी है। अब हम सारी पूड़ियों को पलटी कर देंगे ताकि दूसरी तरफ से भी अच्छे से पक जाए और लाल हो जाए। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं हमारी पूड़ी दोनों तरफ से एकदम अच्छे से लाल हो चुकी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे कुछ इस प्रकार से। इसी प्रकार से हम अपनी सारी पूड़ियों को तल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी पूड़ी बनके एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। पूड़ी मस्त एकदम गोल गोल फुगी हुई भी है, साथ ही साथ इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ विनती करूंगी आप भी अपने एक बार घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताएं आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।